Hey, listen, तुझे पते है, मैं बहुत खुश हूँ आज, क्योंकि कल में प्रोटेस्ट करके आई हूँ और I'm so proud कि मैं एक अच्छे cause के लिए खड़ी हूँ यार कैसा प्रोटेस्ट? CA का प्रोटेस्ट पर तुम क्यों प्रोटेस्ट कर रही थी? हम सब प्रोटेस्ट कर रहे थे Citizenship Amendment Act के खिलाएफ तुम किसके खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थी? अरे, ये अक्त इंडियन मुस्लिम की नागरिकता ले रहा है इंडियन मुसलिम की नामें ते किसने बोला? ये act तो बांगलादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की minorities को citizenship देने के बारे में है देखो ये तीनों countries Islamic state है और ये law religious minorities के base पे citizenship प्रवाइट कर रहा है तो ये तीनों countries में Muslim तो minorities नहीं है पर ये तीन देश ही क्यों फिर? गांधी जी ने partition के time और बात में नहरू जी ने भी ये promise किया था कि ये जो तीनों countries हैं, इसकी जो minorities हैं, इनका natural home इंडिया ही है और ये कभी भी इंडिया आना चाहें, तो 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 इनर्ची क्या है फिर ये? और बोला तो ये जा रहा है कि अगर अनर्ची आएगा, तो Muslims will be left out of it अनर्ची citizen register है और ये किसी धर्म के आधार पर नहीं है ये सभी को अपने documents दिखाने पड़ेंगे जैसे कि voter eye card हो गया, आधार card हो गया, insurance, birth certificate ये सारे documents सभी को submit करवाने पड़ेंगे और हर किसी के पार से documents तो होंगे ओ वेड, there is a main problem, जरुवे नहीं है कि हर गरीब के पास document हो और अगर ये NRC आएगा और जो Muslim गरीब है, वो अगर अपने document नहीं दिखा पाएगा, तो उसको तो ये भगा देंगे पर भही, अगर हिंदू है और वो गरीब है, उसके पास document नहीं है, तो C.A. तो उसको बचा लेगा अगर गरीब non-Muslim कोई है, तो उसको ये proof करना होगा, कि वो इन तीनों countries याने कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश का citizen है ठीके, तो ये दोनों के लिए, चाए वो हिंदू हो, ये मुस्लिम हो, दोनों के लिए law same ही है अरे यार पर गरीबों के पास document नहीं है बसकर, ये बात तो पांच साल पहले बोलती तो समझ भी आता, अब तो हर गरीब के पास आधार, जन्दन बैंक अकाउंट है और maximum BPA लोगों को तो gas connection मिल चुका है घर-घर तक बिजली पहुंच चुकी है और हर किसी के पास कही न कहीं से documents तो हो गई पर चलो मान भी लिया, बाइच चांस किसी के पास document नहीं है तो NRC witness provision भी देता है आप किसी witness को लाकर भी प्रूफ कर सकते हो अपनी citizenship ओ अच्छा, तो क्या ये NRC process अब के लिए सेव है हाँ अच्छा, तो क्या तेरे पास ऐसा कोई प्रूफ है कि तेरी family 1971 से पहले इंडिया में ही थी 1971 में पैदा भी नहीं होई थी और ये जो सरफ है, ये सरफ असम NRC के लिए है क्योंकि 1985 में असम समझाता हुआ था सिर्फ इसी के वज़े से है जो कि राजीव गांदी ने हमारे पैदाउनों से पहले ही साइन कर दिया था तो ये सिर्फ वर्ल्ड वाल्ड नहीं है, ये सिर्फ असम के लिए है ओ माई गौड, तो फिर मैं प्रोटेस किस के लिए कर रही थी? ये से सुझे प्रोटेस करने से पहले सोचना चाहिए था पर लेकिन ये प्रोटेस क्यों हो रहे है फिर? सच बताओ, हाँ बोल ये सब कॉंग्रेस और उसके वोर्ड बैंक का किया धर है वैसे भी ये लोग मोदी जी से नफरत करते है और मोदी को हरानत उनकी बस में है नहीं धारा 370 हरा हटना हो या फिर राम मंदिर की जज्जमेंट हो इस मज़ए सब कुछ करने पाए तो बस खाँ मखाँ इस चौपिक को मुद्दा बना रहे है ओ तो ये अपने हेट एजटे के लिए मुझे यूज़ कर रहे है तू देख अब मैं अपने सारे दोस्तों को बताऊंगी और इनका असली चहरा इंके सामने लेकर आऊंगी